हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी का 4 मार्च को अंग्रेजी का जो पेपर होने वाला है उसका 2024 का एक प्रकार का ये अंग्रेजी का वायरल पेपर है। तो इस पेपर का यहाँ आप लोग संपूर्ण हल जरूर देखें और इस पेपर का हल देख के ही आप बोर्ड का एग्ज़ाम देने जाएं। फ्रेंड्स देखिए, ये आपका जो 4 मार्च को आने वाला 100% एक प्रकार का वायरल पेपर है, ये आपका डी आई सेट है, ठीक है। यहाँ पे देखिए, जब आपको इस प्रकार से पेपर मिलेगा तो यहाँ पे लिखा रहता है समय 3 घंटा 15 मिनट का आपको संपूर्ण समय मिलेगा। और यहाँ पे जो पूर्णांक रहता है टोटल 70 नंबर का आपका पूर्णांक रहता है। यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन दिए रहते हैं। यहाँ पे पहला इंस्ट्रक्शन देखिए, बताते हैं आपको कि फर्स्ट के जो 15 मिनट रहेगा आपको क्वेश्चन पेपर पढ़ने के लिए समय दिया जाता है। सेकंड आपका है कि ऑल क्वेश्चन कंपलसरी, यानी सभी क्वेश्चन आपको करना अनिवार्य है। तीसरा है कि ये जो क्वेश्चन पेपर है आपका दो पार्ट में बटा होगा, पार्ट ए और पार्ट बी में दो पार्टों में ये बटा होता है। आपका अगला इंस्ट्रक्शन है कि पार्ट ए जो होगा इसमें 20 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, जिसका आंसर आप सभी को ओ एम आर सीट पर देना होता है, ठीक है। देखिए पार्ट ए पे जिसका आंसर आपको ओ एम आर सीट पर देना है, एक बार ओ एम आर सीट पर आंसर दे देते हैं तो उसको क्या करना है कि do not erase, मतलब उस पर इरेजर का प्रयोग या कट या वाइटनर आदि का प्रयोग आपको उस पर नहीं करना रहता है, ठीक है। अब यहाँ पे अगला है कि marks of the question mention against them, माने सभी क्वेश्चन के सामने उस प्रश्न का कितने नंबर का प्रश्न है मेंशन किया रहता है। अगला आपका है कि पार्ट बी जो है डिस्क्रिप्टिव टाइप क्वेश्चन रहेगा, ये 50 नंबर का आपका रहता है डिस्क्रिप्टिव टाइप क्वेश्चन। पार्ट जो बी होता है उसमें सभी क्वेश्चन को आपको अटेम्प्ट करना जरूरी होता है। अगला है कि start from the first question and go up the last question, do not waste your time on the question your can not solve, यानी कि आपको एक क्वेश्चन से स्टार्ट करते हुए अगले क्वेश्चन करते चले जाना है। आपको जिस क्वेश्चन का प्रश्न ना आता हो उस पर आपको अपने टाइम को वेस्ट नहीं करना है। तो ये कुछ जनरल जो इसके इंस्ट्रक्शन थे आपको बता दिए। चलिए अब क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए पार्ट ए है, क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर 3 तक आपको क्या करना है कि ये पैसेज दिया है, इस पैसेज का आंसर देना है। देखिए यहाँ पे read the following passage carefully and answer the question that follow choosing the correct option, ठीक है, ये दिया है, इसका मतलब ये पैसेज दिया, इस पे आधारित 3 क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, उसका आंसर आपको देना रहेगा।
देखिए ये पैसेज आपके सामने है, ये पैसेज को आप थोड़ा ध्यान से पढ़ लीजिएगा। इस पे आपको क्या करते हैं, पहले प्रश्न बताते हैं, प्रश्न बता के उस पे क्या करते हैं, क्वेश्चन आपको इस पैसेज से निकालना सिखाते हैं, ठीक है, जो कि आपको कई पेपर में निकालना सिखाए हैं। अब तक आप लोग वीडियो देखे होंगे तो प्रश्न का आंसर निकालना आप सीख गए होंगे, ठीक है। आपको पैसेज का हिंदी जानने की ज़रूरत नहीं है, आपको हिंदी नहीं भी आता है तो सिर्फ आप आंसर पढ़ेंगे और शब्दों को पकड़ेंगे और आंसर निकालेंगे बहुत आसान तरीका से। आइए आपको निकाल के बताते हैं, पहले प्रश्न देखते हैं। देखिए पहला प्रश्न है कि an old man was distressed because. अब यह आपके सामने आंसर है, ठीक है, मतलब ऑप्शन दिया है, चार ऑप्शन है, तो आपको पूरे ऑप्शन को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। ये शब्द पढ़े कि एक old man was distress because. अब चलिए अब पढ़िएगा, देखिए an old man was distressed because, देखिए मिल गया। अब इसके आगे वाला लाइन पढ़िएगा, his son always quarrelled with one another, यानी कि यहाँ पर क्या दिया है कि always quarrelled with one another. अब यही शब्द आपको खोजना है इस चारों ऑप्शन में, ठीक है। चारों ऑप्शन में खोजेंगे, देखिए सभी में क्वारल क्वारल और क्वारल लिखा है, लेकिन देखिए यहाँ पे his son always, देखिए आपको his son always quarrel with another, ये पूरा वाक्य देखिए आपको यहाँ से मिल जाएगा कि his son always quarrel with one another, ये पूरा जो वाक्य मिलेगा यही वाला, इसका मतलब इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो देखिए आप इसका हिंदी भी नहीं जान रहे थे, फिर भी आप कितना सटीक तरीका से आंसर निकाले हैं, ठीक है। देखिए अगला, an old man was distressed it mean he was. देखिए ये पैसेज आपको बिना पढ़े भी आप आसानी से दे सकते हैं कि देखिए एक ओल्ड मैन जो है डिस्ट्रेस्ड है, क्यों है, इसका अर्थ आपका क्या होगा ये बताना है कि इस देखिए अब वो हैप्पी है, ये बताइए कि आपके घर पे झगड़ा होगा, क्वेरल होगा, आपके जो पुत्र होंगे लड़ेंगे तो क्या हैप्पी रह सकते हैं? कभी नहीं, तो गलत हो जाएगा। हेल्पफुल होगा, जब झगड़ा होगा तो हेल्पफुल होगा, वो गलत हो जाएगा। एंग्री, क्रोधित होंगे, ऐसा नहीं। सैड मतलब जब आपके घर में झगड़ा होगा जो ओल्ड मैन होगा वो दुखी रहते हैं हमेशा। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आप बिना पैसे देखे भी आप इसका आंसर आसानी से दे सकते थे। अगला देखिए तीसरा नंबर का, which word in the passage is opposite of the weak, यानी कि अपोजिट मतलब होता है कि विलोम शब्द बताना है। यहाँ वीक मतलब होता है कमजोर, कमजोर का अपोजिट क्या हो जाएगा, मजबूत होगा। अब यहाँ मजबूत का देखिए क्या होगा, डिस्ट्रेस्ड होगा, क्वारल्ड होगा या स्ट्रांग होगा, ठीक है। तो देखिए आप पढ़िए, स्ट्रांग मतलब क्या होता है, मजबूत होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है।
देखिए अगला क्वेश्चन है कि choose the correct option to the answer the following. देखिए यहाँ से आपको चार ऑप्शन दिया, इसमें से कौन सा वर्ब भरा जाएगा यही आपको बताना है। अब देखिए his friend dot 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 before he reached there. अब देखिए जब यहाँ पे बिफोर मिल जाए आपको या इस शब्द के स्थान पे आफ्टर मिल जाए, आफ्टर, ठीक है, और उसके आगे एक वाक्य लिखा हो तो वहाँ पे अब आँख मूंद के हैड वाला जो रहेगा हैड, ठीक है, वही वाला ऑप्शन लगा दीजिएगा। तो देखिए इसमें देखेंगे तो सिर्फ हैड यहाँ पे लिखा है, यानी हैड गान यहाँ पे सी वाला ऑप्शन यहाँ पे भरा जाएगा। जब आपको बिफोर मिले और आफ्टर मिले और उसके आगे एक वाक्य लिखा हो और उसके पहले जब भरना हो तो आपको हैड जिसके साथ में लिखा रहेगा वही वाला आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, इसलिए कि इसके पहले आपका वर्ब, अ, हमेशा हैड ही लगता है ना, तो यहाँ पे हैड गॉन भरा जाएगा। ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा। देखिए पांचवा, if you do not want anything more you are, मतलब यहाँ पे एक शब्द में बताना है। इसका कहने का मतलब है यदि तुम अधिक से अधिक किसी वस्तुओं की चाह नहीं रखते हो तो उसे एक शब्द में क्या कहेंगे। मतलब जब कोई व्यक्ति है एक किसी वस्तु की चाह नहीं रखता, उसकी इच्छा ही नहीं होती किसी च-, चीज़ की, तो इसका मतलब वो क्या है कि उसकी इच्छाएं पर पूर्ति हो चुकी है, यानी वो क्या है हर चीज़ से सेटिस्फाइड है। क्या है वो सेटिस्फाइड है, तो उसे एक शब्द में क्या बोलेंगे, if you do not want anything more you are, यानी कि इसे एक शब्द में बोलेंगे कि वो क्या है व्यक्ति सेटिस्फाइड है। तो देखिए यहाँ पे लिखा है सेटिस्फाइड, तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला देखिए छठवां नंबर का question, rearrange the following words clusters to make a meaningful sentences and choose the right arrangement. यहाँ से राइट अरेंजमेंट आपको ढूंढना है। अब देखिए बहुत सिंपल सा होता है, देखिए ये बार बार आपको बताते हैं कि सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, फिर हेल्पिंग वर्ब रहेगा तो हेल्पिंग वर्ब आएगा, फिर इसके बाद आपका मेन वर्ब रहता है तो मेन वर्ब लिखिएगा, फिर इसके बाद आपका ऑब्जेक्ट रहेगा तो ऑब्जेक्ट, फिर अदर कोई शब्द रहता है, तो इस क्रम में इसको लिखते हैं। अब देखिए यहाँ से आप सेंटेंस को पढ़ के आसानी से बता सकते हैं। देखिए पहले सबसे पहले क्या होगा, आपका सब्जेक्ट होगा। तो यहाँ पे देखिए सब्जेक्ट क्या दिया है, तो सब्जेक्ट के तौर पे सी आपका हमेशा रहता है, सही है। सी के बाद हेल्पिंग वर्ब भी है आपका, सही है, यानी ये भी आपका सही हो ऑप्शन हो सकता है। देखिए यहाँ पे हैज स्टार्टिंग में लिखा है लेकिन यहाँ लास्ट में क्वेश्चन मार्क नहीं दिया है, तो इसका मतलब ये वाला ऑप्शन तो कभी नहीं हो सकता है। देखिए बोरोड आपका कभी भी स्टार्टिंग में नहीं होगा तो ये वाला ऑप्शन तो इसी तरह कट जाएगा। सिर्फ एक ही ऑप्शन बच रहा है, सी के बाद क्या लिखा है आपका सहायक क्रिया हो जाएगा, सहायक क्रिया के बाद आपको वर्ब हो जाएगा, फिर इसके आगे आपको देखने की जरूरत नहीं है। तो सी हैज़ बोरोड, इसका मतलब डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो रीअरेंजमेंट करने वाला जो क्वेश्चन होगा जैसे आपको समझा रहे हैं इसी प्रकार से आप जाके बोर्ड की एग्जाम में छाटिएगा। ठीक है, देखिए अगला क्वेश्चन सातवां नंबर का, Which of the following words is misspelled बताना है, यानी इसमें से मिस स्पेल्ड वर्ड बताना है कौन सा है। देखिए यहाँ पे देखेंगे इम्पॉसिबल सही है, इम्पोर्टेंस भी सही है, इम्पैक्ट भी सही है, लेकिन यहाँ पे देखिए इम्पोर्टेंट, यहाँ पे ई दिया है तो इसका मतलब यही मिस स्पेल्ड हो जाएगा। इम्पोर्टेंट का क्या होता है, इम्पोर्टेंट, यहाँ पे ई की जगह पे ए होना चाहिए ना, इम्पोर्टेंट होना चाहिए, तो मिस स्पेल्ड क्या है आपका, ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे सही हो जाएगा। यहाँ पे देखिए अगला क्या है, आठवां, fill in the gap with suitable preposition. यहाँ प्रीपोजिशन आपको सुटेबल भरना है कि फ्रूट्स वी आर डिस्ट्रीब्यूटेड खाली स्थान those five boys, यानी पांच बच्चों के बीच में आपको फ्रूट को क्या करना है, डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, एमांग ही भरा जाएगा, एमांग है ना, जब दो से अधिक जब होता है तो वहाँ पे एमांग भरा जाता है, जब दो बच्चे रहते हैं तो वहाँ पे बिटवीन भरा जाता है। तो यहाँ पे क्या भरा जाएगा, एमांग, आपका प्रीपोजिशन यहाँ पे सही हो जाएगा। तो आठवां का सही जवाब डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही। देखिए फिर आग, अगला आपका नाइन और टेन जो क्वेश्चन है कि read the passage given below and choose the correct option to answer question that follow, यानी कि इस पैसेज को पढ़ना है, पैसेज को पढ़ने के बाद आपको क्या करना है, इस पर आधारित जो प्रश्न पूछा गया है उसका आंसर देना है। देखिए आप पहले पैसेज मत पढ़िएगा, सीधे आपको आंसर, पहले आप क्वेश्चन देखिए फिर उसके बाद पैसेज पढ़िएगा। देखिए क्वेश्चन है कि along with the rain began to fall. अब इसको यहाँ पे वाक्य में खोजिएगा कि एलांग विथ द रेन, उसके बाद बिगेन टू फॉल दिया है, कहाँ पे दिया है। अब देखिए पैसेज आपके सामने है, but suddenly a strong wind began, ठीक है, देखिए बिगेन है मिल गया ना, began to blow and along, देखिए यहाँ पे दिया है एलांग, एलांग मिल गया, along with the rain very large hail stone began to fall, began to fall दिया है। यहाँ पे एक शब्द है हेल स्टोन। अब यहाँ पे ऑप्शन में देखिए हेल स्टोन कहाँ पे है, तो ऑप्शन में देखेंगे तो बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, हेल स्टोन ही यहाँ पे भरा जाएगा। तो इस प्रकार से पैसे आप आसानी से आंसर निकाल सकते हैं। ठीक है, अगला देखिए दसवां नंबर का, देखिए दसवां नंबर का है द कॉर्न फील्ड बिलोंग टू। ठीक है, तो जो ये आप ये है आपको किसने कहा, जैसे ये वाला जो पैसेज है, ये पैसेज किस चैप्टर से लिया गया है, उसके लेखक कौन है, इसको इसके बारे में बताना है, यानी कि ये किससे संबंधित है। बिलोंग मतलब होता है किससे ये पैसे संबंधित है, यानी किसने कहा था, तो ये लेंचो के द्वारा संबंधित है। इस प्रश्न का सही और डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला देखिए क्वेश्चन, देखिए choose the correct option to answer the following question. ये आपके बुक का है, बुक पढ़े होंगे तो आप आसानी से आंसर दे सकते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे है कि Nelson Mandela became the first black of South Africa, यानी कि नेल्सन मंडेला जो थे साउथ अफ्रीका के क्या थे, फर्स्ट ब्लैक में मतलब क्या हुए थे, तो प्राइम मिनिस्टर हुए थे या वाइस प्रेसिडेंट हुए थे या प्रेसिडेंट हुए थे या डिफेंस मिनिस्टर हुए थे, तो क्या बने थे, प्रेसिडेंट बने थे। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या था, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, यहाँ पे आप प्रेसिडेंट भरेंगे।
देखिए बारह नंबर का जो क्वेश्चन है कि mahseer is a large fish found in the fresh water of river, यानी किस रिवर में महासीर ने लार्ज फिश फाउंड पाया था, मतलब कि यहाँ पे महासीर जो थे किस नदी में, ठीक है, फ्रेश वाटर में आपका स्वच्छ, ठीक है, फ्रेश फिश पाए थे, लार्ज फिश पाए थे, किस नदी में था, तो वो आपका था कावेरी नदी। कौन सी नदी था, तो कावेरी नदी में। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। यह भी आपका बुक के, के क्वेश्चन है, तो आप बुक पढ़े होंगे तो आप आसानी से इन सब का आंसर दे सकते हैं। तेरह नंबर देखिए, ठीक है, तो यहाँ पे आपका तेरह नंबर क्या होगा कि the bus fare from village village to the town was पैसेज वन वे, ये भी आपका बुक है, ठीक है। तो कितने पैसे टाउन के लिए मांगा था, कितने पैसे थे, ये भी आपका बुक है, तो आप सभी को पता है कि थर्टी रुपीज़, कितना, थर्टी पैसा, कितना पैसा मांगा था, थर्टी पैसा। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला है, जितने भी बुक का है, जब तक आप बुक नहीं पढ़े रहेंगे तो करेक्ट आंसर नहीं दे सकते हैं, ठीक है। देखिए अब read the given extract and choose the correct option to answer the following question. यहाँ पे आपका दिया है, एक्सट्रैक्ट दिया है, इसको पढ़ के आपको इसका आंसर देना है। देखिए some, some say the world will end in fire, some say in ice, from what I have tasted of desire I hold with those who favour fire. अब देखिए इससे संबंधित जो पूछा है, who is the speaker in the above line, यानी जो ऊपर वाली लाइन है उसको किसने कहा है। हु मतलब कौन, स्पीकर मतलब बोलने वाला यानी कहने वाला कौन है। ये बताए कि लीडर थे तो लीडर थोड़े नहीं थे, टीचर, टीचर भी नहीं कहा, बॉय लड़के ने तो कहा नहीं, तो किसने कहा था, तो पोएट ने कहा था ना, मतलब कवि ने कहा था। इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए, अगला बहुत ज़्यादा सिंपल है, पंद्रह नंबर का कि in the speaker's opinion the world will end in. अब यहाँ पे है तो देखिए आपको शब्द ये पकड़ना है, ये दिया कहाँ पे, उसके आगे वाला शब्द यहाँ पे जो होगा वही भर देंगे। देखिए यहाँ से देखेंगे वर्ड will end in, अब देखिए इसके आगे क्या है, फायर है ना, तो यहाँ पे क्या भरा जाएगा आपका, फायर भरा जाएगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिए देखिए कि choose the correct option to answer the following question, ठीक है। सोलह नंबर का है कि Hari Singh did not known how to cook but told that the could cook because, ये भी आपका बुक का है, बुक पढ़े रहेंगे तभी आप इसका आंसर, आंसर जो होता है आसानी से दे सकते हैं। तो देखिए Hari Singh did not know how to cook but told that he could cook because, तो क्या थे, तो he wanted some place to sleep for a night. इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, आ, देखिए सॉरी यहाँ पे बी, ए, क्या बी नहीं सही होगा, यहाँ पे क्या he wanted work and food, इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। तो सोलह का क्या होगा, ए वाला ऑप्शन करेक्ट है। अगला देखिए सत्रह नंबर का, During treatment of the dog the doctor, ठीक है, तो डॉक्टर जो है कुत्ते का जो ट्रीटमेंट के दौरान वो क्या कहा था, तो देखिए इसका सही जवाब आप देखेंगे तो सीधे kept an eye on the dog, मतलब कुत्ते के आँख को देखा, given him no food but plenty of water. तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, डॉक्टर ने इन, इन चीज़ों के बारे में कहा था। अगला देखिए क्या है 18 नंबर का कि Evright's mother gifted him a book entitled, ठीक है, तो इवराइट्स की जो माता थी उसे एक बुक गिफ्ट के रूप में दी थी, तो उसके बारे में आपको बताना है। तो क्या था कि उसमें ट्रेवल्स ऑफ मोनार्क एक्स के बारे में था, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। 19 नंबर का देखिए कि which of the following sentences is correct, ठीक है, इसमें से कौन सा सेंटेंसेस जो है करेक्ट है यही बताना है आपको, ठीक है, इसमें से कौन सा सेंटेंसेस करेक्ट है। तो आप सभी ऑप्शन को पढ़ सकते हैं, जैसे Matilda borrowed a necklace of real diamond but returned a necklace of artificial diamond. ये बुक से यदि पढ़े होंगे बुक तो इसका आंसर आप आसानी से दे सकते हैं, ठीक है, तो ये तो था नहीं, गलत है ये वाक्य। Matilda borrowed a necklace of real diamond and return a necklace of real diamond, ये भी आपका गलत है। Matilda borrowed a necklace of artificial diamond and return a necklace of artificial diamond, ये भी ऑप्शन गलत। आपका देखिए एक ऑप्शन सिर्फ बच रहा है, यही वाला ऑप्शन आपका सही होगा कि Matilda borrowed a necklace of artificial diamond but return a necklace of real diamond. तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ये वाला वाक्य आपका सही है। अगला देखिए आपका बीसवां नंबर का, नंबर नंबरदार रामलाल हैड सेवन चिल्ड्रेन, यानी कि रामलाल जो थे इसके सेवन चिल्ड्रेन थे। सेवन चिल्ड्रेन में से कौन क्या था, तो आप सभी को पता है कि तीन पुत्र थे, कितने थे, तीन सन थे और चार पुत्रियां थीं, ठीक है, तो ये होगा। तो इसका ऑप्शन सी देखिए, सी देखिए three sons and four daughters थी। तो रामलाल के कितने सेवन जो चिल्ड्रेन थे उसमें से तीन पुत्र थे और चार पुत्रियां थी। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए क्वेश्चन पार्ट बी, जिसमें रीडिंग दिया है, आप सभी को इसका तरीका भी पता है कि बिना पढ़े कैसे आंसर आप आसानी से निकाल सकते हैं। अभी तक नहीं देखे हैं तो आप जाके प्ले लिस्ट से उस वीडियो को आप दे देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको सिर्फ क्वेश्चन बता दे रहे हैं, आप सभी को डायरेक्ट से इनडायरेक्ट पंक्चुएशन, ठीक है, आपको हिंदी से इंग्लिश जो चेंज करना है वो सभी क्वेश्चन आपको डिटेल में कराएंगे। इन सभी क्वेश्चन के बारे में आप सभी को बार बार बता चुके हैं, तो सिर्फ यहाँ पे देख लीजिए कि कैसा पैसेज दिया है, किस प्रकार से क्वेश्चन है। आपको डायरेक्ट इनडायरेक्ट जो हुआ, पैसेज हुआ, पंक्चुएशन हुआ और हिंदी से इंग्लिश जो बनाना है उसको कराने वाले हैं। तो पहले इस क्वेश्चन को आपको बता देते हैं।
Read the following passage and answer the question that follow. ठीक है, देखिए यहाँ पे ये पैसेज देता है, इस पैसेज को ध्यान से पढ़ना रहता है, इस पे आधारित क्वेश्चन पूछता है आपसे। देखिए इस प्रकार से पूरा पैसेज रहता है, पैसेज आपके सामने रहने के बाद फिर यहाँ से आपसे संबंधित ये क्वेश्चन पूछता है। Why do we sometimes envy rich people, ये दो नंबर का रहेगा, दो नंबर का ये और दो नंबर की ये और एक नंबर का ये। तो टोटल ये जो प्रश्न रहता है टोटल सात नंबर का रहता है और इस पैसेज से ही इसका आंसर निकाला जाता है। आप सभी को इसका आंसर निकालने का तरीका बहुत बढ़िया और बहुत डिटेल से बताएं, अभी तक नहीं देखे हैं तो जाके उस वीडियो को देख लीजिए, आपको पूरे प्रश्न का आंसर आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, देखिए अब आपके सामने राइटिंग से संबंधित प्रश्न पूछता है दूसरा कि write a letter to your friend to invite him her to attend your elder sister marriage. Total चार नंबर का या अथवा में देखिए write an application to principal of your college that the college library in lacking its function. देखिए आपको ये जो एप्लीकेशन है, ठीक है, पूरा डिटेल में सबसे इम्पोर्टेंट जो एप्लीकेशन है, लिखने का तरीका क्या तरीका होता है और लाइब्रेरी पे लिखना है या सिक पर या कंसेशन ऑफ फीस, जितने भी इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है सभी आपको बता दिए हैं। अभी तक उस वीडियो को नहीं देखे तो उस वीडियो को भी जाके आप प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। ठीक है, इन सभी प्रश्नों को आप देख सकते हैं, एक बार जरूर देख लीजिएगा। देखिए तीसरा नंबर का है कि write a report on the science exhibition in your college in about अस्सी से सौ वर्ड्स। छह नंबर सिंपल होता है लिखना, आपको देखिए पहले ही से हिंट्स दे देता है, हिंट्स जब दिया रहता है तो इसको लिखना आसान होता है। डेट आप कोई भी डेट डाल के बता सकते हैं। इसके बाद ये हेडिंग बना लीजिए, इसके बाद मॉडल्स बना, बना लीजिए, मॉडल्स एक्स हैबिटेटेड बना दीजिए, गैदरिंग बना दीजिए, overall impression and experience, ये हेडिंग बना के इसके बारे में साइंस के बारे में लिखना है ना, साइंस के बारे में, तो इसके हेडिंग बनाने के बाद दो दो तीन तीन चार चार लाइन अपने शब्दों में लिखना रहता है। टोटल छः नंबर का रहता है। ठीक है, अथवा देखिए ये अथवा में करके भी दिया रहता है कि taking close give below write an article लिखना रहता है। यूज आप इस पर देखिए आपको ये कुछ सिंबल दे दिया जाता है, इस पर फ़ोन कंटेक्ट हेडिंग बना लीजिए, गूगल सर्च, ठीक है, इंटरटेनमेंट बना लीजिए, मोबाइल फ़ोन पे आपको बताना है, शॉपिंग, साइबर क्राइम, हार्मफुल, ठीक है, इस प्रकार से आप हेडिंग बना बना के इस पे दो दो तीन तीन चार लाइन आपको लिखना रहता है। आप लिखेंगे तो आसानी से अस्सी से सौ वर्ड्स के आप इससे भी ज़्यादा शब्दों को लिख सकते हैं। आप कम से कम दो पेज पे इस प्रश्न को लिखिएगा, आप आसानी से दो पेज हो सकता है, आप लिखना स्टार्ट करेंगे ना तो आसानी से आप लिख सकते हैं। ठीक है, तो ये बहुत टेंशन वाली बात नहीं है, आप आसानी से इसका हेडिंग बनाइए, पहले से हेडिंग दे चुका है, इस पर आप लिख दीजिएगा। अब देखिए आपके सामने ग्रामर से संबंधित जो क्वेश्चन आते हैं, जो आपको कहें बताने के लिए, इसको बताते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर जो चार ए, Rewrite the following sentence into indirect speech, ये दो नंबर का रहता है। अब इसको इनडायरेक्ट में चेंज करना है, देखिए कैसे चेंज करें, बहुत सिंपल सा होता है। यहाँ पे देखिए इन्वर्टेड कामा के अंदर जब यहाँ पे प्लीज लिखा रहेगा ना, तो इसको देखिए कैसे चेंज करेंगे। यहाँ पे लिखिएगा मोहन, जब यहाँ पे प्लीज रहेगा तो सेड टू को चेंज कीजिएगा, किसमें चेंज होगा, रिक्वेस्टेड में, रिक्वेस्टेड। और सीमा है तो सीमा यहाँ पे लिख दीजिए सीमा। और देखिए इन्वर्टेड कामा हटाने के लिए टू लगता है, यहाँ पे हेल्प लगेगा, क्या लगेगा, हेल्प। और देखिए हेल्प लगाने के बाद ये मी जो चेंज होता है इस सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होता है, तो मोहन के अनुसार यहाँ मी का किस में चेंज हो जाएगा, हिम में चेंज हो जाएगा। और बस इतना ही आपको लिखना है, इस पर टोटल दो नंबर आपको मिलेगा। सिर्फ एक लाइन सही से लिखते हैं तो आपको दो नंबर मिलेगा। जो क्वेश्चन बताएं इसको ध्यान से आप पढ़ लीजिए। अगला देखिए आपका है कि change the following into passive voice. Passive voice में चेंज करना है, ये भी आपका दो नंबर का रहता है। देखिए कैसे पैसिव वॉइस में चेंज करेंगे। इसमें क्या किया जाता है कि जो आपका यहाँ पे ऑब्जेक्ट रहेगा उसको सब्जेक्ट के रूप में ले जाएंगे, तो ए लेटर पहले लिखेंगे, ए लेटर यहाँ पे जो आपका ऑब्जेक्ट रहेगा उसको पहले लिखिएगा, ए लेटर लिखिएगा। अब देखिए यहाँ पे एम दिया रहता है, यहाँ पे I N G, इसमें क्या देखिए ए लेटर एक वचन हुआ तो यहाँ क्या लगाएंगे, इस लगाएंगे। I N G होने के कारण यहाँ पे क्या होगा, बीइंग हो जाएगा, क्या होगा, बीइंग। और इसे हमेशा क्या लगाते हैं, थर्ड फॉर्म लगाते हैं, तो इसका थर्ड फॉर्म वर्ब का थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा, राइट रोट रिटेन होता है, तो यहाँ पे रिटेन लगाइए, क्या लगाएंगे, रिटेन, रिटेन लगा लीजिएगा। और यहाँ पे लगाइएगा बाई, ठीक है, पैसिव वॉइस में बाई लगाते हैं। बाई के बाद में इसे क्या करेंगे, चेंज कर देंगे। आई है तो इसे किस में चेंज करेंगे, ऑब्जेक्ट में, तो आई का किस में चेंज हो जाएगा, मी हो जाएगा। तो a letter is being written by me, ये आप यदि लिखते हैं तो इस पर पूरा दो नंबर आपको टोटल पूरा दो नंबर मिलता है, ठीक है। देखिए कितना सिंपल है, आपको जो तरीका सिखा रहे हैं ये तरीका सीख लीजिए, आपको पूरा नंबर इस पर मिलने वाला है। अब देखिए यहाँ पे है एकदम पंक्चुएशन the following, ये एकदम फ्री का नंबर, ये दो नंबर मिलता है। जो तरीका बता रहे हैं बस सीख लीजिए, एकदम दो नंबर फ्री का लेके चले जाइए। देखिए क्या होता है कि पंक्चुएशन मतलब होता है कि आप कामा, इन्वर्टेड कामा लगाना है, कहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगेगा, कहाँ पे कैपिटल लेटर रहेगा, बस यही चीज़ आपको ध्यान देना रहता है। तो इसमें क्या करना है आपको कि देखिए पहले लेटर हमेशा याद रखिए कैपिटल लेटर में ही लिखा जाता है। जैसे यहाँ पे सी है तो यहाँ पे क्या बने, कैपिटल एस, और यहाँ पे एस एस सी होगा। यहाँ पे सेड टू है तो सेड टू इसी तरह रहेगा, कोई चेंजिंग नहीं करना है, सेड टू इसी तरह। मी रहेगा तो मी इसी तरह रहेगा। फिर इसके बाद यहाँ पे कामा लगाइएगा, फिर यहाँ पे इन्वर्टेड कामा लगा दीजिएगा। फिर इसके बाद यहाँ पे देखिए जैसे ही इन्वर्टेड कामा लगाएंगे तो पहला लेटर हमेशा कैपिटल लेटर में रहेगा, तो एच का क्या हो जाएगा, कैपिटल एच लगाइएगा और यहाँ पे हैव लगा दीजिएगा, हैव हो गया। यहाँ पे क्या लगाएंगे, यू है तो you, ever है तो इवर, बीन है तो बीन लगाइएगा, ठीक है, बीन हो जाएगा और टू गोवा हो जाएगा, ठीक है।
देखिए गोवा का पहला लेटर क्या हो जाएगा, कैपिटल में रहेगा, इसलिए कि किसी राज्य का नाम या किसी देश का नाम होता है तो पहला लेटर हमेशा कैपिटल में। और यहाँ पे देखिए आपका क्या है, ये है ना, तो, सहायक क्रिया से स्टार्ट हो रहा है, तो यहाँ पे क्या लगेगा आपका क्वेश्चन मार्क लगेगा और यहाँ पे इन्वर्टेड कामा बंद कर दीजिएगा। जैसे समझाएं इस तरह करके लिख के चले आते हैं, दो नंबर टोटल इस पे मिलेगा। देखिए फ्री का दो दो चार दो छः एक एक लाइन लिखने पे आपको छः नंबर फ्री का मिलता है। बस ये तरीका आपको पता होना चाहिए, ठीक है। देखिए आपके सामने अगला नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है। देखिए इसको कितने सिंपल तरीका से आप सभी को बता रहे हैं, बस सीखते चले जाइए, आप आसानी से सीख जाएंगे। देखिए ये आपका टोटल चार नंबर का रहता है। Translate the following into English, यानी इंग्लिश में ट्रांसलेट करना, चलिए यहीं पे कर देते हैं ट्रांसलेट इसका। देखिए वर्षा ऋतु सभी ऋतुओं से अच्छी होती है, तो वर्षा ऋतु का क्या होता है, रैनी। रैनी माने होता है वर्षा। देखिए इसका हो जाएगा रैनी, ऋतु को हो जाएगा सीजन, रैनी सीजन। जब अच्छी है तो क्या हो जाएगा, is better. अच्छा क्या हो जाएगा, क्रिया के रूप में इसका हो जाएगा इज, और अच्छा होता है कि बेटर हो जाएगा, ठीक है, बेटर। और जब तुलना किया जाता है तो यहाँ पर लगाइएगा then, better than किससे, सभी ऋतुओं से, तो ऑल सीजन, ऑल सीजन लगा दीजिएगा, ऑल सीजन हो गया, फुल स्टॉप लगाइएगा। यहाँ तक आपका इसका इंग्लिश बन गया। चारों ओर हरियाली दिखाई देती है, इसका मतलब हुआ कि हरियाली दिखाई देती है चारों ओर ना, तो हरियाली का क्या होगा, देखिए यहाँ फुल स्टॉप। अब हरियाली का होता है आपका ग्रीनी, हरियाली क्या होता है, ग्रीनी। देखिए जी आर डबल ई एन, ठीक है, E R Y, greenery, greenery मतलब हरियाली को ग्रीनरी, ठीक है। अब देखिए ये सब एक वचन में आता है तो इसके साथ में लगेगा इज, ग्रीनरी इज, ठीक है। अब दिखाई देना क्या होता है, सीन, थर्ड फॉर्म इसके लगेगा सीन, तो ग्रीनरी is seen, ठीक है। अब चारों ओर है तो चारों ओर का लग जाएगा ऑल अराउंड, क्या लगेगा, ऑल अराउंड, ऑल अराउंड, ठीक है। यहाँ तक आपको बन गया तो यहाँ पे फुल स्टॉप हो जाएगा। अब देखिए लिखा है, कृषि के लिए वर्षा बहुत महत्वपूर्ण है, इसका मतलब हुआ कि वर्षा बहुत महत्वपूर्ण है किसके लिए, कृषि के लिए। तो पहले वर्षा बहुत महत्वपूर्ण है, इसका बना इंग्लिश द, इसका देखिए वर्षा को हो जाएगा the rain, चलिए यहाँ से बनाते हैं the rain, the rain, वर्षा को हो गया the rain, ठीक है। फिर इसके बाद होगा इज, इज. अब देखिए महत्वपूर्ण का होगा वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी बहुत को हो जाएगा वेरी, महत्वपूर्ण को हो जाता है इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो यहाँ पे आप लगाइएगा इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट हो गया। यानी कि देखिए the rain is very important मतलब वर्षा बहुत महत्वपूर्ण है कृषि के लिए। और जब के लिए है तो क्या लगेगा, फॉर, और कृषि का क्या हो जाएगा, एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर, कल्चर, कल्चर, एग्रीकल्चर हो जाएगा। मतलब ये हो गया, इसका मतलब है कि कृषि के लिए वर्षा बहुत महत्वपूर्ण, the rain is very important for agriculture, full stop. अब देखिए वर्षा और वन एक दूसरे पर निर्भर है। वर्षा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वर्षा का द रेन, ठीक है, क्या लगाएंगे, द रेन, ठीक है, द रेन फॉरेस्ट, फॉरेस्ट, ठीक है, जंगल के देखिए द रेन एंड फॉरेस्ट लगाइए ना, एंड, एंड माने और, देखिए वर्षा का होगा द रेन, और का हो गया एंड, और वन का हो गया फॉरेस्ट, ठीक है, the, the rain and forest are, देखिए आर हो गया, एक दूसरे के ऊपर निर्भर है। एक दूसरे के ऊपर निर्भर होने का मतलब होता है इंटी, क्या हो जाता है, इंटरडिपेंड हो जाता है। एक दूसरे के ऊपर निर्भर होने का क्या इंग्लिश होता है, इंटरडिपेंड हो जाता है। यहाँ पे लिखे इंटर, इंटरडिपेंडेंट, डिपेंडेंट, इंटरडिपेंडेंट हो जाएगा, ठीक है। ये हो जाता है इसका इंग्लिश, मतलब हो गया कि वर्षा, the, the rain, the rain and forest are एक दूसरे के ऊपर निर्भर होना का इंटरडिपेंडेंट हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप हिंदी का इंग्लिश आपको बोर्ड के एग्जाम में बनाना रहेगा। आप सभी को प्रश्नों को बता दिए, आप इन प्रश्नों को एक बार जरूर तैयार कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए आपके सामने लिटरेचर से संबंधित है पांचवा नंबर का कि answer the following question in about 30 से 40 वर्ड्स। आपको दो क्वेश्चन करना है, 6 नंबर का रहता है। क्वेश्चन बता देते हैं, इन सभी क्वेश्चन को आप जरूर तैयार कर लीजिए। Who was Anne Frank, where did she write a diary, ठीक है, अथवा में दिया है कि what is Coorg फे-, फेमस फॉर, ठीक है, यानी कि जो कुर्ग है किसके लिए फेमस है, इसके बारे में इन दोनों प्रश्नों में से एक प्रश्न का ही आंसर देना है। अगला देखिए, what was Lencho remark for the post office employees, अथवा ओ आर दिया है। इसके अलावा what was the meaning of freedom from Mandela, इन दोनों में से किसी एक का ही आंसर आपको देना है। तो देखिए जितने भी प्रश्न बता रहे हैं सभी प्रश्नों को आपको तैयार कर लीजिए। आपको ग्रामर से संबंधित जो प्रश्न था आप सभी को बताए हैं। छठवां नंबर देखिए कि answer any one of the following in about 60 words, total 4 number का ये है। देखिए क्या है कि what did Kisa Gautami learn about death, ठीक है, इस प्रश्न, ये प्रश्न का आंसर दीजिए। या इसके अलावा आपका बी वाला है कि how did the bus conductor receive Valli, इन दोनों में से किसी एक का। देखिए एक चीज़ बता देते हैं कि जब भी यहाँ पे एनी वन लिखा रहे, एनी वन का मतलब होता है कि दो प्रश्न में से एक का ही आंसर आपको देना है।
जैसा पेपर सेम टू सेम इसी प्रकार का पेपर आपको बोर्ड के एग्जाम में मिलेगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो आप पेपर को देख के एक बार पूरा पैटर्न आप समझ लीजिए। अगला देखिए कि how will you know in the jungle whether it is the Asian lion or some other beast, इनके बारे में लिखिए, तीन नंबर का है, अथवा में दिया है। Write four lines of any poem prescribed in your syllabus, यानी कि यहाँ पे फोर लाइन का आपको पोएम लिखना है, चाहे इस प्रश्न का आंसर पता हो तो कीजिए या इस प्रश्न का। तो आपसे आपको हम ये सलाह देंगे कि आप चार लाइन का पोएम बोर्ड के एग्जाम में लिख के चले आइएगा, चार लाइन याद कर लीजिए, पोएम लिख के चले आइए, आपको तीन नंबर फ्री का मिल जाएगा, ठीक है। अगला देखिए क्वेश्चन आपका आठवां नंबर का है, सेंट्रल आइडिया से संबंधित कि write the central idea of any one of the following poem in about चालीस से पचास वर्ड्स में। आपको यहाँ पे देखिए how to tell wild animals, इस पे आपको सेंट्रल आइडिया लिखिए, या इसके अलावा अमांडा पे या द ट्रीज पे। देखिए आपको तीन सेंट्रल आइडिया इंपॉर्टेंट कराए हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट। देखिए कौन कौन से कराए हैं, dust of snow, dust of snow पे सेंट्रल आइडिया कराए, अभी तक नहीं पढ़े हैं तो जाकर उसको देख के पढ़ सकते हैं। इसके अलावा फायर एंड आइस पे, फिर इसके बाद द टाइगर ऑफ जू पे। तो तीन को बहुत इंपॉर्टेंट है आपको कराएं। इसके साथ में आपको एक और एक्स्ट्रा पढ़ना चाहते हैं तो आप द ट्रीज इंपॉर्टेंट है, इसको भी साथ में आप पढ़ सकते हैं, ये भी आपके लिए अलग इंपॉर्टेंट सेंट्रल आइडिया है, ठीक है। सेंट्रल आइडिया आप सभी को पढ़ा दिए, अभी तक नहीं पढ़े तो जाकर आप वीडियो को देख सकते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन आपका है जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि answer any one of the following in about तीस से चालीस वर्ड्स, ये तीस, तीन नंबर का रहेगा। पहला क्वेश्चन है, देखिए एनी वन लिखा है ना, एनी वन का मतलब दो प्रश्न है तो इसमें से एक प्रश्न आपको करना है। What treatment did the doctor give to Tricki, when did the tehsildar sahib come to Bholi's valley. तीन दोनों प्रश्नों में से कोई एक ही आंसर आपको देना है। इसी प्रकार अगला क्वेश्चन आपका है दसवां नंबर का, देखिए answer any one of the, देखिए यहाँ पे भी एनी वन ऑफ द दिया है, साठ वर्ड्स में आंसर देना है, टोटल चार नंबर का रहेगा। देखिए दो प्रश्न का, how was Bholi taken the taken to school for the primary education, या इसके अलावा बी वाला ऑप्शन दिया है, दोनों में से जो पता हो उसका आंसर दे सकते हैं। What would have happened if Matilda had not lost the diamond necklace in the ministry's ball, ठीक है, मिनिस्टर्स बाल। तो देखिए इन दो जितने भी प्रश्न इंपॉर्टेंट थे सभी प्रश्न आपको बताए हैं, और ग्रामर से संबंधित जो प्रश्न था आप सभी को पूरा हल करके बताए हैं, तो उसको जाके आप जरूर देख लीजिए ग्रामर वाले प्रश्न को। इसके अलावा जो बहुविकल्पी प्रश्न बीस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होता है वो भी आपको सॉल्व कराए हैं। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था सभी क्वेश्चन आपको बता चुके हैं। इन सभी क्वेश्चन को आप एक बार देख के बोर्ड के एग्जाम में जरूर जाइएगा। हंड्रेड परसेंटेज जितने भी क्वेश्चन आपको बताएं यही सब क्वेश्चन आपके बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।